दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, nothing phone 2 eleventh जुलाई को इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाला है। लेकिन दोस्तों, लॉन्च से पहले ही इस फ़ोन का कंफर्म India प्राइस और कितना का discount offer इस पे मिलेगा, सब कुछ बाहर निकल के आ गया है। और इस वीडियो में बताएंगे कि इस फ़ोन को अगर आप लेने वाले हैं तो कितना का खर्चा आने वाला है, पूरा बजट इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि इस फ़ोन में क्या-क्या चीज़ें मिलने वाला है, ये फ़ोन कैसा होगा, क्योंकि इस फ़ोन के बारे में भी सब कुछ बाहर निकल के आ चुका है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं और पूरे डिटेल में बात करते हैं nothing phone 2 के बारे में। सबसे पहले इस फ़ोन के लुक का बात करें तो दोस्तों देखिए, इस फ़ोन का लुक कुछ इस तरीके का होगा बैक साइड से, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। और दोस्तों ये फ़ोन भी बैक साइड से ग्लिफ इंटरफेस के साथ ही आएगा, जैसा nothing phone 1 का बैक लुक था वैसा ही रहेगा, बस ग्लिफ लाइट इसमें टुकड़ों में अलग-अलग दिया गया है। और इसमें दो कैमरा का सेटअप रहेगा और कैमरा के पास वाला भी ग्लिफ लाइट थोड़ा अलग होने वाला है। और दोस्तों इस फ़ोन में जो ये ग्लिफ लाइट है, इसमें कुछ अलग ढंग का फीचर दिया गया है। जैसे कि दोस्तों जो आर्क टाइप का ग्लिफ लाइट है वो वॉल्यूम इंडिकेटर के जैसा काम करेगा, जब वॉल्यूम बढ़ाएंगे घटाएंगे तो लाइट भी कम ज़्यादा होगा। और दोस्तों यही आर्क लाइट ऑर्डर ट्रैकर के रूप में भी काम करेगा, क्योंकि जोमेटो का इससे टाई अप हुआ है। तो जब आप जोमेटो पे ऑर्डर करेंगे तो जैसे जैसे ऑर्डर आपके प्लेस से नज़दीक आएगा वैसे वैसे वो जो आर्क लाइट है ग्लिफ वाला वो कम होता चला जाएगा। और दोस्तों जब आप फ़ोन को चार्ज में लगाएंगे तो वहाँ पे भी ग्लिफ लाइट जलेगा और एक रेड कलर का इंडिकेटर मिलेगा, जिसके बारे में कि अभी क्लियर नहीं है कि वो कैसे काम करेगा। और दोस्तों इसका जो ये बैक लुक है ये nothing phone 1 से मिलता जुलता ही है, थोड़ा बहुत का ही चेंजिंग है। और दोस्तों ये फ़ोन बैक साइड से ट्रांसपेरेंट होगा। वहीं दोस्तों ये फ़ोन फ्रंट साइड से सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ आएगा। जैसा कि लुक फ्रंट साइड का आपको दिख रहा होगा ऐसा ही रहेगा। साइड का बेजल्स और चिन बहुत कम रहेगा और ये फ़ोन फ्रंट साइड से भी बहुत बढ़िया होने वाला है। और जैसा लुक वन प्लस नॉर्ड थ्री का था फ्रंट साइड से, ये फ़ोन फ्रंट साइड से कुछ उसी के जैसा होने वाला है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन के बाकी चीज़ों के बारे में अगर बात करें तो ये फ़ोन 6.7 इंच के full H D plus O L E D display के साथ आएगा, जहां की 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट रहेगा। और दोस्तों ये सेंटर पंच होल वाला डिस्प्ले होगा। डिस्प्ले वाइज फ़ोन बहुत बढ़िया रहेगा। इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिलेगा। डिस्प्ले का टच सेंसिटिविटी, स्क्रोलिंग वगैरह एकदम स्मूथ रहेगा और फ़ोन चलाने में एकदम स्मूथ लगेगा। कोई भी ऐप को ओपन करेंगे क्लोज करेंगे तो ये सब चीज़ें एकदम स्मूथली होगा। और दोस्तों वीडियो वॉचिंग के मामले में तो खैर बहुत तगड़ा होने वाला है। आप कोई भी हाई रेजोल्यूशन का वीडियो प्ले करेंगे तो व्यू एक्सपीरियंस बहुत बढ़िया मिलेगा। और यूट्यूब से आप 4K वीडियो को भी प्ले कर सकते हैं। और बताया जा रहा है दोस्तों कि यूट्यूब में भी आप एच डी आर कंटेंट प्ले कर सकते हैं। डिस्प्ले में फ़ोन आपको सेटिस्फाइड करने वाला है। वहीं दोस्तों ये phone Snapdragon eight plus gen one processor के साथ आएगा, जो कि 4 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पे बना है, तो बैटरी एफिशिएंट भी है दोस्तों। और इस प्रोसेसर के साथ जितना भी स्मार्टफोन अभी लॉन्च हुआ है ना, सबका एंटूटू स्कोर वन मिलियन के ऊपर है। तो इससे ये क्लियर है दोस्तों कि इस फ़ोन का भी एंटूटू स्कोर वन मिलियन के ऊपर ही रहेगा। और परफॉर्मेंस के मामले में तो खैर बहुत बढ़िया होने वाला है। कोई भी गेम को आप हाई सेटिंग पे भी प्ले करेंगे तो गेम प्ले एकदम स्मूथ होगा, कहीं पे भी फ्रेम ड्रॉप का प्रॉब्लम नहीं होगा, कहीं पे भी फ़ोन फंसेगा नहीं और गेम प्ले एकदम स्मूथ होगा। और एक गेमिंग करने वाले यूजर के लिए फ़ोन बहुत तगड़ा होने वाला है। वहीं दोस्तों इस फ़ोन के कैमरा का बात करें तो इसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा, जहां की सोनी का I M X eight nine zero वाला सेंसर मिलेगा और इसमें ओ I S भी मिलेगा और 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड कैमरा मिलेगा। और दोस्तों ये फ़ोन डुअल कैमरा सेटअप के साथ ही आएगा रियर साइड से। वहीं दोस्तों इस फ़ोन में 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलने वाला है और कैमरा वाइज फ़ोन बढ़िया रहने वाला है। पिछला जो nothing phone 1 था उसके कंपैरिजन में इस बार कैमरा में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट मिलने वाला है दोस्तों। वहीं दोस्तों ये फ़ोन सैंतालीस सौ एम एच के बैटरी के साथ आएगा, जहां की 33 वाट के फास्ट चार्ज का सपोर्ट मिलेगा। और दोस्तों इसमें 15 वाट के वायरलेस चार्ज का भी सपोर्ट मिलने वाला है। तो बैटरी के मामले में फ़ोन बढ़िया होगा। ऐसे दोस्तों अगर इसमें एटलीस्ट 80 वाट के फास्ट चार्ज का सपोर्ट मिलता तो ज़्यादा बेस्ट होता, अदरवाइज 33 वाट भी है तो ठीक ठाक है, चलेगा। वहीं दोस्तों ये phone dual stereo speaker Dolby Atmos के सपोर्ट के भी साथ आएगा, तो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस में फ़ोन बहुत बढ़िया रहने वाला है। और दोस्तों ये फ़ोन नथिंग ओ एस 2.0 पे रन करेगा और out of the box Android 13 के साथ आएगा। और दोस्तों इस फ़ोन में तीन साल का मेजर अपडेट मिलेगा और चार साल का सिक्योरिटी अपडेट मिलेगा। यानी दोस्तों ये फ़ोन 13 के साथ आएगा और 14, 15, 16 तक जाएगा। तो दोस्तों यही सब पूरा डिटेल था ये nothing phone 2 से रिलेटेड जो कि इस वीडियो में बताए हैं। वहीं दोस्तों इस फ़ोन के प्राइस का बात करें तो दोस्तों देखिए इस फ़ोन का प्राइस इंडियन मार्केट में चालीस हज़ार से थोड़ा ज़्यादा रहने वाला है। और एक्सिस बैंक के क्रेडिट और डेबिट कार्ड पे आपको तीन हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक है। डिस्काउंट भी कितने का मिलेगा वो भी क्लियर हो गया है, लीक होके बाहर आ गया है। तीन हज़ार का डिस्काउंट मिलेगा। डिस्काउंट के बाद दोस्तों ये फ़ोन आपको चालीस हज़ार से कम के प्राइस पे मिलने वाला है। दोस्तों ये तो हुआ इस फ़ोन का प्राइस। वहीं दोस्तों इस फ़ोन में ना तो बैक केस मिलेगा ना तो चार्जर मिलेगा, ठीक है। तो वो सब का प्राइस अगर अलग से ऐड करें तो देखिए एडेप्टर का प्राइस आपको पड़ेगा चौदह सौ निन्यानवे रुपया, बैक केस का प्राइस पड़ेगा चार सौ निन्यानवे रुपया। और दोस्तों देखिए चालीस बयालीस हज़ार रुपया का फ़ोन लीजिएगा तो थोड़ा अच्छे क्वालिटी का स्क्रीन प्रोटेक्टर भी लीजिएगा ही लीजिएगा, तो उसका प्राइस पड़ेगा तीन सौ निन्यानवे रुपया। और दोस्तों सारे चीज़ों का प्राइस ऐड करने के बाद ये फ़ोन डिस्काउंट के बाद भी आपको चालीस हज़ार से ज़्यादा ही पड़ने वाला है। जितना का इस पर discount offer मिलेगा ना, उसका वसूली इसके एडेप्टर, स्क्रीन प्रोटेक्टर और बैक केस से कर लिया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, जो भी चीज़ें पता था nothing phone 2 से रिलेटेड वो सब कुछ आपको बता दिए। वैसे thank you so much for watching this video.